नमस्कार, सचिन योगा में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की ये मैं वीडियो सभी माताओं, बहनों, भाइयों सभी के लिए लेकर आया हूँ जिनको एड़ियों के फटने की समस्या रहती है, एड़ियों में दरारें पड़ जाना या एड़ियों से खून आना। देखिए ये किस वजह से होता है। ये बहुत सारी वजह हो सकती हैं। अगर शरीर में रूखापन है तो एड़ियां फट जाती हैं। अगर बॉडी के अंदर आप पानी कम पीने से आपकी बॉडी के अंदर ड्राइनेस आ गई है तो एड़ियां फट जाती हैं। सर्दियों की वजह से एड़ियां फट जाती हैं। उम्र जैसे जैसे बड़ी हो जाती है तो शरीर में रूखापन आने से एड़ियां फट जाती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा पैदल चलते हैं, बिना चप्पल के चलते हैं तो आपका सरफेस हार्ड हो जाता है, जिसकी वजह से एड़ियां फट जाती हैं। धूल मिट्टी कण इकट्ठे होने से एड़ियां फट जाती हैं। तो इसके बहुत सारे रीज़न हैं। तो आपने क्या करना है, अगर आपकी एड़ियां फटती हैं तो सबसे पहले आप गर्म पानी में नींबू डालकर अपने पैरों की एड़ियों को अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद आपने जायफल लेना है। जायफल कच्चे दूध में जायफल को घिस लीजिए। घिसने के बाद इसके गुलाब की पंखुड़ियां डालिए और उसको भी घिसे। जब ये सारा लेप तैयार हो जाए तो जो आपकी एड़ियां, जो दरारें फटी हुई हैं, उसमें इसको भर दे लेप को। आप देखेंगे 10 से 15 दिन में आपकी जो एड़ियां फट गई थी वो दरारें भर जाएंगी। भर के आपकी एड़ियां बिल्कुल कोमल हो जाएंगी, जैसे कुछ साल पहले आपकी एड़ियां होती थी। बिल्कुल फ्रेश हो जाएंगी और गुलाबी कलर का उसका रंग हो जाएगा और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगी। ये बहुत ही फायदेमंद फार्मूला है जिनकी एड़ियां फट जाती हैं ड्राइनेस की वजह से। मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो एड़ियों के फटने की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं उनको फ़ायदा मिल सके। मेरा अभियान यही है, प्रयास यही है कि आप सब स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।